Hello Friends, Welcome back to my channel दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तो अगर आपके पास Windows PC और Laptop में जब भी आप MSI App Player या फिर BlueStack App को ओपन करते हैं गेम को इंस्टॉल करने के लिए तो आपके पास ये Error आ रहा है MSI App Player is currently limited to using one CPU core on your PC तो आप इस Error को Easily Remove कर सकते हैं दोस्तो ये Error इसलिए आता है आपके PC में Virtualization Technology Enable नहीं होने से आपके पास ये Error आ सकता है तो सबसे पहले आपको जो है कुछ यहां पर Windows की Settings बताने वाला हो उसके बाद आपको जो है आपके PC या Laptop में आपको BIOS की सेटिंग में भी जाकर एक सेटिंग को Enable कर देना है उसके बाद आपके पास ये प्रॉब्लम नहीं होगी तो वीडियो को Enter टेकते हैं ये सबसे पहले आपको जो है Windows के सर्च बार में टाइप करना है Control Panel उसके बाद आप इसको किलिक करकर Open कीजिए तो आप यहां पर देख सकते हैं .NET Framework और यहां पर .NET Framework 4.8 इन दोनों box में आपको चेक करना है फिर आपको यहां पर स्कॉरल करना है और आपको यहां पर Find Out करना है Virtual Machine Platform इस वाले box में भी आपको टिक कर देना है उसके बाद आपको यहां पर Windows Hypervisor Platform इस वाले box में भी आपको टिक करना है फिर दोस्तों आपको यहां पर OK के ओपर किलिक कर देना है तो जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं Searching for Required Files तो यह process complete होने तक आप थोड़ा सा wait कीजिए तो अभी यहां पर यह जो PC है restart करने के लिए बोल रहा है तो मैं यहां पर PC को अभी restart नहीं करने वाला हूँ उसके बाद आपको टाक्स मेंजर को right किलिक करना है फिर आपको यहां पर टाक्स मेंजर के ओपर किलिक करना है उसके बाद आप जो ही यहाँ पर performance वाले टैब में आए और आपको जो ही यहाँ पर CPU में यहाँ पर आप देख सकते हैं virtualization तो यहाँ पर यह disable है आपको शो हो रहा है disable तो आप इसको यहाँ पर से close कीजिए यह option अभी enable नहीं हुआ है तो अभी यहाँ पर मैं अपने PC को जो है shutdown कर लेता हूँ यहाँ पर shutdown के ओपर किलिक करकर इसको shutdown करकर BIOS की setting में जाना है आपको system को shutdown करने पर आपको जो ही यहाँ पर BIOS की setting में जाना है तो मेरे पास Lenovo का laptop है तो यहाँ पर side में एक बटन है इसको थोड़ी देर के लिए hold करना है उसके बाद यहाँ पर BIOS की setting को option आ जाएगा तो अभी यहाँ पर इसको open कर लेते हैं तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं BIOS that show हो रही है बाइस set up के उपर आपको जो है किलिक कर देना है यहाँ पर BIOS setting open हो जाएगी फिर आपको यहाँ पर BIOS की setting में configuration वाले टैब में आना है अभी आपको यहाँ पर बता आने वाला हूं तो आप यहां पर देख सकते हैं आप पर यहां पर रहा है आप इंटल वीर्चूल टेक्नलोजी तो आप थोड़ा सा वेट कीजिए PC restart होने तर उसके बाद आपको यहां पर टाक्स मेंजर में आना है तो यहां पर आप देख सकते हैं Performance वाले टैब में आना है आपको उसके बाद यहां पर आप CPU को select कीजिए तो जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर यह एनेबल हो गए है पर यह डिसेबल था तो दोस्तो इस तरीक से आप यह problem को solve कर सकते हैं अगर आपके पास MSI app player में यह problem हो रही है तो उम्मिद आपको वीडियो पसंदा तो लाइक कर देना और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe कीजिए